हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं और शशांक सर आप लोगों के सामने आए हैं और हम लोग बात करने वाले हैं पेपर के एनालिसिस के बारे में, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि सर ये पेपर का पैटर्न है वो किस प्रकार का पूछा जा रहा है, क्या हमारे हार्ड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं या हमारे ईजी टू मॉडरेट पूछे जा रहे हैं।
सर अगर मैं मैथमेटिक्स की बात करूं तो मैथमेटिक्स में बच्चों पेपर का पैटर्न सडन चेंज हुआ है। जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो लेंथी क्वेश्चन आ रहे हैं और इनफैक्ट कैलकुलेटिव सवाल आ रहे हैं। सर अगर फेज वन की बात करें तो उसमें हमारा जो मैथ्स का लेवल था वो काफ़ी ज़्यादा कम था, लेकिन फेज टू में जो देखने को मिल रहा है वो पेपर का लेवल थोड़ा कैलकुलेटिव और लेंथी मिल रहा है। तो सभी मेरे बच्चे लेंथी कैलकुलेशन वाले सवालों को जरूर करके जाइए।
सही बात है सर। और अगर मैं फिजिक्स की बात करूं तो सर पेपर फेज़ वन के अंदर थोड़ा मतलब लेवल बनाया था उन लोगों ने, एनटीए ने, लेकिन उसके बाद में सडन उन लोगों ने पेपर का लेवल है वो एकदम कांस्टेंट कर दिया है और अब वो यही पैटर्न अपना रहा है कि यार तीस क्वेश्चंस तो बच्चे को करने ही है, तो वो उनको क्या कर रहा है, वो नॉर्मल क्वेश्चंस दे रहा है, यानी कि थ्योरी बेस दे रहा है। उसके अलावा बीस क्वेश्चंस हैं जो बचे हुए हैं उनको क्या कर रहे हैं, वो न्यूमेरिकल बेस दे रहा है, जिससे क्या है कि स्टूडेंट्स ईजिली उनको अटेम्प्ट कर पाए। अगर जिन्होंने थोड़ी सी भी अगर प्रैक्टिस की है तो वो ईजिली उसको पेपर को कर पाएगा। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं वो क्लियर कट कह रहे हैं कि सर हम लोगों ने जो पेपर में पढ़ा है वो सारी चीज़ आ रही है। और it means क्या हुआ कि अगर हम लोग अच्छे से अगर जिन्होंने थोड़ा सा भी प्रिपेयर किया है तो वो ईजिली पैंतीस से चालीस क्वेश्चन हैं वो ईजिली कर पा रहे हैं।
ओके ओके सर। और सर अगर हम लोग केमिस्ट्री की बात करें तो सर आखिरकार केमिस्ट्री का कैसा आ रहा है?
तो सर केमिस्ट्री की अगर मैं बात करूं तो केमिस्ट्री का जो पेपर है वो same as it is NTA ने रखा है। जैसे पहला मतलब अगर उसको अगर मैं कैलकुलेट करूं तो इजी टू मॉडरेट, यानी कि मॉडरेट में ही मैंने कहूंगा सर, इजी टू मॉडरेट की जो बीच की कैटेगरी है उसके अंदर वो लाई कर रहा है पेपर। जैसा नॉर्मल अगर कोई बच्चा थोड़ा सा भी अगर थ्योरेटिकल पढ़ा है या थोड़ी भी अगर नॉलेज है उसको केमिस्ट्री की, तो वो ईजिली सारे अटेम्प्ट कर पा रहा है। तो भाई ये था कंप्लीट हमारा एनालिसिस की पेपर के बारे में कि किस प्रकार का पेपर आप लोगों से पूछा जा रहा है। और उसके अलावा जितने भी बच्चे हैं जो अभी फेज सिक्स के अंदर बैठने वाले हैं वो भाई अच्छे से इस चीज़ को सोच लें और दिमाग में बिठा लें कि पेपर का पैटर्न बहुत ज़्यादा हुआ वाला नहीं आ रहा है। जितना हम लोगों ने एनालिसिस आप लोगों को कराया उसको अच्छे से देख लें और उसके अलावा अपने जो बेसिक्स हैं उन पर फोकस करें और ईजिली आप लोग पेपर को क्रैक कर पाएंगे।
All the best to all of my students.
All the best all.